हाई गाईज आज हम लोग python में file handling में जानेंगे यह किसी file को open किसे किया जाता है opening a file if we want to use a file or its data first we have to open it किसी file को use करने के लिए या किसी file के data को इस्तमाल करने के लिए यह जरूरी है कि पहले आप उस file को open किजी यह पहला step हो गया किसी file से work करने के लिए द्यान में रखेगा तो open करेंगे किसे open करने के लिए हमेरे पास एक function है open function open function is used to open a file open function का इस्तमाल करके हम लोग file को open कर सकते है it returns a pointer to the beginning of the file this is called file handler or file object यह function एक pointer return करता है जिसे हम लोग file handler या फिर file object कहते है और यह point कर रहा होता है एकदम फाइल के beginning में आपने लोगों ने ओफिस वर्ड देखा होगा ओफिस वर्ड में जब आप open करते हैं किसी file को तो आप जो एक blink करता हुए एक straight line होता है वह straight line pipe sign की तरह रहता है वह blink करता है जहाँ आप लिखते हैं वहाँ तो जब आप open करते हैं तो एकदम बिगनिंग में रहता है इसी तरीके से जब आप कोई file open करते हैं तो यहाँ भी एक उसी तरीके का blinking cursor है जो की file के beginning में रहता है so open function क्या करता है open function का इस्तमाल करके आप किसी file को open कर सकते हैं open function एक pointer return करता है जिसे हम लोग file handler या फिर file object कहते हैं इसका इस्तमाल करके यानि की file object का यूज करके further आप इस file में अलग-अलग काम करेंगे जैसे read करेंगे write करेंगे उपरी बहुत सारे काम होते हैं जो हम लोग आगे धीरे-धीरे करके देखेंगे इस function का पूरा syntax बहुत लंबा है लेकिन इतना सब कुछ में detail में जानने का सकता नहीं है इसमें से main जो है वह मैं आपको बता देता हूं जिसके open लिखना है पहले parenthesis देना है parenthesis के अंदर आप पहले file name लिखते हैं कौन सा file आपको open करना है उस file का नाम आप name में यहां पर लिखते हैं उसके बाद आपको mode लिखना पड़ता है text mode है तो text mode में जो भी mode आएंगे वहाँ आप यहां लिखेंगे courts देना है दियान रखिए का या फिर binary file है तो binary mode में कौन-कौन से mode आएंगे वहाँ आप यहां लिखेंगे देन बफरिंग लिखते हैं आप encoding लिखते हैं इसके बारे में हम लोगों ने पहले भी देखा हुआ है कि इंकोडिंग मैंने बताया मैंने बोला था कि मैं आपको बाग में बताऊंगो तो यहां जान लेंगे हम लोग कि इंकोडिंग क्या mention है यहां पर एर से new line है close FD है और यहां पर opener है तो इतनी सारी जाने का आज सकता नहीं पढ़ती है जो बेसिकली होगा जो ज्यादा तर यूज होगा वह हम आपको mark करके बता दूँगा फिलाल हम लोग थोड़ी थोड़ी जनकारी सभी के बारे में ले ले लेते हैं जिससे कि एकमालेश के exam है किसी है उस file name को यह represent करता है यानि कि आपको यहां पर वह file का नाम लिखना है उस file का नाम लिखना है जिसको आप open करना चाहते हैं quats के अंदर में लिखना है single या double quarter पी उसकर सकते हैं then mode mode represent करता है purpose of opening यानि कि किस purpose के लिए आप इस file को open कर रहे हैं वह आप यहां पर लिखते हैं जैसे कि मैंने R लिखका तो मैं इसको reading purpose के लिए open करना चाहते हैं या जो file open हो रहा है यह किस purpose के लिए हो रहा है reading purpose के लिए ह नहीं कर सकते हैं यह reading के लिए open हुआ है तो इसमें सिर्फ read करने का काम ही हो सकता है write का का काम नहीं हो सकता है it defaults to R यानि कि अगर आप इसको नहीं भी लिखेंगे mode को तो यहां पर R मौजूद रहेगा then हमारा buffering है it is an integer value used to set the इसको पढ़ लिजेगा ठीक है buffering का वैसे हम लोग कुछ खास इस्तमाल करते हैं नहीं in text mode we can pass 1 for buffering to retrieve data from the file one line at a time we can pass any positive number default is यहां अगर आप buffering हम लोग नहीं लिखते हैं तो वहां पर यह मौजूद रहता है okay in the binary mode we can pass 0 as buffering integer to inform not to use any buffering zero pass करेंगे तो कोई buffering नहीं होगा one pass करेंगे तो data retrieve data from file one line at a time होगा अगर कुछ भी नहीं देते हैं तो by default यह यह bytes वहां पर ले लेता है buffering में यहां आप equal देकर इस value को लिख सकते है one zero यह जो भी है इसके आगे जानते है encoding errors so यह हमारा syntax था encoding का क्या मतलब होता है name of the encoding used to decode or encode the file it should be used only in text mode तो यहां पर हम लोग जब text mode use करेंगे तब हम लोग इसको use करते है by default यहां पर none है वट आप चाहें तो encoding यहां पर use कर सकते हैं जो text होते हैं operating system उस text को encode और decode करता है वो platform dependent होता है मतलब अलग-अलग platform आपके text को अलग-अलग तरीके से encode करेंगे तो आप default पर depend ना रहकर क्या कर सकते हैं कि आप utf-8 यहां पर mention कर दीजिए तो उससे क्या होगा कि किसी भी platform पर यह file open हो रहा है वहां पर encoding का जो use किया जागा encoding के लिए होगा utf-8 ही होगा चाहे होगा Linux पर हो Windows पर हो यह फिर other platform पर हो encoding आपने यह mention कर दिया है तो जो आप mention करते हैं वह ही use किया जाएगा तो इसलिए यह recommended है कि आप encoding यहां पर mention करके चलें वाज जनरी हम लोग utf-8 लिखते हैं इसमें text file जब use करते हैं तो इसके अलावा error है an optional string that specifies how encoding and decoding errors are to be handled this cannot be used in binary mode some of the standard values are strict ignore or replace etc तो यह errors mode आप यहां पर देह सकते हैं यह errors के लिए आप यहां values दे सकते हैं by default यह none है इस तरीके से new line है हम लोगों ने यह देखा हुआ है कि हम लोगों ने देखा हुआ है कि new line में हमें यह binary में print हो रहा था और text में यह print हो रहा था आप चाहें तो new line में universal new line mode works इसको control कर सकते हैं आप अपना यहां पर new line देकर तो वही new line आपको हर जगा देखने को मिलेगा then एक हमारा है close fd यह तब यूज किया जाता है जब आपको file descriptor देते हैं बजाए file name देने के by default इसमें true रहता है जब आपको true देते हैं तो आपको file name लिखना पड़ता है और generally हम लोग file name ही इसमें लिखते हैं then last one इसमें है opener यह नया है इसमें python मे a custom opener can be used by passing callable as opener so इसमें आपको कुछ चीजें बताता हूं जो important है हमारे लिए पहली बात तो यह कि file name आपको देना यह अनिवार यह है बिना file name का काम नहीं बनने वाला है दूसरा हम लोग use करेंगे mode तीसरा हम लोग कभी-कभी use करेंगे buffering हम लोग use करेंगे encoding और यहां से कभी-कभी और जुरुत पढ़ती है आपको तो आप new line को समझ करेंगे आप यह use कर सकते हैं बाकी चीजें हम लोग use नहीं करते हैं default के साथ हम लोग जाते हैं इसके साथ मैं आपको यह भी बताना चाहूंगा कि यहां पर जो values हम लोग देते हैं आपको file name देना है पहला आप जो भी value लिखेंगे वह लिखेंगे यह order maintain होना चाहिए तब जब आप यह ना लिखें सिर्फ आप values लिख रहे हैं जैसे कि file name लिखा कॉमा देकर मैंने सिर्फ r लिखा reading mode के लिए फिर मैंने सिर्फ buffering का जो भी value होगा 0 या 1 लिखा यह नहीं लिखा फिर कॉमा देकर मैंने encoding का सिर्फ utf या फिर none लिखा तो इस case में आपको इस order को maintain करना है अगर आप order maintain नहीं करना चाहते हैं तो उस case में आपको यह पूरा लिखना पड़ेगा या निकि mode equal r फिर आप इसको कहीं भी लिखे वह चलेगा encoding equal none कहीं भी लिखे चलेगा order maintain नहीं करना आपको यह इस तरीके से order maintain नहीं करना पड़ेगा जब आप इस पूरे को लिखेंगे तब लेकिन अगर आप सिर्फ values देते हैं जो भी values यहां होगा औ तो उस case में आपको इसका order पूरा maintain करना पड़ेगा जी यहां तक समझे में आख है clearly अभी हम लोग इसमें थोड़ा सा एक example देख लेते हैं प्रोपल की open को लिखते कैसे है open को लिखने का simple सब तरीका है आपको open लिखना है open उसके बाद मैंने लिखा file name मेरा file का नाम है student.txt extension है इसका courts के अंदर में लिखा कॉमा देकर मैंने है w लिखा हुआ है आप यहां पर mode equal w भी लिख सकते हैं but मैंने order यहां maintain किया है मेरा syntax आपने देखा हुए था मेरा पहले था file name इसके बाद मेरा था दूसरा mode अब यहां पर लिख दूँ कॉमा देकर utf8 तो फिर काम नहीं नहीं बनेगा वह order बिखड गया file name mode के बाद buffering लिखना था बट मैं लिख रहा हूँ क्या encoding जब order से आप भटकते हैं तो आपको पूरा लिखना पड़ता है encoding equal sum जो भी उसका value होगा open function का use किया file का नाम लिखा इस file को किस mode के लिए open करना किस purpose के लिए open करना है वह हमने बताँ कि कुन-कुन सा mode होता है यहां पर कुछ दिर में मैं भी next video में I guess I believe उसके बाद यह function return करता है एक file object तो यहां पर आप कोई भी कुछ भी लिख सकते हैं मैंने f लिखा हुआ अब f की जगा कोई भी नाम लिख सकते हैं यह f क्या है हमारा यह f हमारा file object है specifically बताऊं तो यह हमारा file name हो गया यह हमारा file mode हो गया यानि कि किस purpose के लिए आप file को open कर रहे है डबलू है तो write के लिए और यह हमारा हो गया file handler या फिर आप इसे file object कह सकते हैं इसके अलावा आप चाहें तो यहां पर file path भी दे सकते हैं पूरा का पूरा यहां पर path भी आप इस तरीके से लिख सकते हैं यह हमारा क्या है यह हमारा है file path जब मैंने यह लिखा इसका मतलब यह है कि जहां मैं program बना रहां उसी directory में मेरा यह वला होगा तो मुझे पूरा path लिखनी कह सकता नहीं पड़े लिखना आप चाहें तो इस तरीके से path specify कर सकते हैं सो इतना मैं आपको दिखा देता हूँ कि file को कैसे open करना है हाला कि इसका कोई example बनता नहीं है practically मगर फिर भी मैं आपको यह दिखा देता हूँ then next video मैं आपको mode बताऊंगा different different कौन-कौन से mode है text mode और binary mode के so simply हमें लिखना पड़ता है open और यहां पर file का नाम student.txt then यहां पर आप लिखते हैं कि किस mode के लिए आप इसको open करना चाहते हैं अगर आप नहीं भी लिखते हैं for example मैं यह मैंने इतना ही लिखका सिप open लिखका और file का नाम तो भी मैरा काम चलेगा यहां पर by default यहां पर R मौजूद है कॉमा देकर मैं इस तरीके से R लिखूं या ना लिखूं यहां R मौजूद है या फिर आप इस तरीके से mode equal R भी लिख सकते हैं बट यह लिखे या ना लिखे कोई ज्यादा असर आपको नहीं पड़ेगा यह by default इसमें होता है यह open करने का तरीका है और यह open होने के बाद return करता एक file object जिसको मैंने f में store कर लिया और further हम लोग चाहें तो f को हम लोग print कर लेते हैं तो print किया मैंने f को करते हैं इसको save, save करने के बाद इसको करेंगा हम लोग run तो देखते हैं क्या मैं देखने को मिलता है मैंने इसको क्या run तो हमें यहां पर मिल रहा है यह object में क्या है name है एक variable जो कि हमें यह बता रहा है mode इसका बता रहा है और यह encoding by default यह लिए होगा reading mode में cp1252 यह windows में आपको यह दिख रहा है maybe unix में आप देखेंगे तो आपको कुछ utf8 या फिर कुछ भी अगर आपको मिलेगा encoding so guys यह है हमारा की file को कैसे आप open करेंगे अब different modes हम लोग देखेंगे next video में कि यहां पर R और W के अलावा हम ने अभी हमने R देखा और but in के अलावा यह कैसे काम करता है क्या काम करता है यह सारे चीज़ हम लोग लेकिन next video में thanks for watching